आप सब लोग कैसे हैं आज का जो मेकप लूख है आप देख सकते हैं यह है ओफिस वियर मेकप जो आप ओफिस में किसी प्रेजेंटेशन के लिए रेडी हो रहे हैं तो यह मेकप बहुत ज्यादा हेल फूल रहेगा आपके लिए तो चलो करते हैं वीडियो को सुरू सबसे पहले आप अपने फेस को क्लीन कर लिजे और अपना कोई भी एक फेवरेट मौश रेजर अप्लाई कर लिजे आप चाहें तो अपना प्राइमर भी कोई फेवरेट प्राइमर भी अप्लाई कर सकते हैं बट जब भी आप मेकप कर रहे हैं तो यह बात आप हमेशा याद रखिए कि आप डे के लिए मेकप कर रहे हैं आप फिर ओफिस के लिए फ्रिंस तो ज्यादा प्रोड़क्ट अप्लाई मत कीजिए यहाँ पे मैंने ओली कंसीलर से ही फेस का फाउंडेशन रेडी किया है आप चाहें तो अपना फेवरेट कोई एक फाउंडेशन ले सकते हैं बर ये ओफिस वीर मेकप है तो आपको जैदा हैवी मेकप भी नहीं करना है फ्रिंस ये मेकप जो है वो ऑफिस के लिए है तो आपका जो मेकप है वो न्यूड और सटल होना चाहिए तो उसके लिए आप बहुत ज़्यादा कम प्रोड़क्ट की यूज करें यहाँ पे मैं किमी का compact powder apply कर रही हूं आप चाहे तो कोई भी आप अपना फेवरेट compact powder या loose powder ले सकते हैं friends आप इस तरह से makeup brush से powder brush को लेकर इस तरह से अपने face को अच्छे से डैप डैप कर लिजे product आप देख सकते हैं मैंने foundation बहुत ज़्यादा कम apply किया है friends यहाँ पर मैं huda beauty का blesser ले रही हूं यहाँ पर ब्लसर आप अपने cheek में उतना ही apply कीजिए friends जितना की need है मैंने आपको पहले भी बताया है कि makeup में ज्यादा ही product use मत कीजिए बहुत ज्यादा nude और subtle makeup होना चाहिए office presentation के लिए तो यहाँ पर अब बारी आ गई है eye makeup की so friends यहाँ पर मैंने अपना जो shirt पहना है वह हलका pink color का तो आपको उससे मिलता जूलता eye makeup करना है friends यह जो eye makeup है आप office के लिए किसी बीड्रेस के साथ आप कर सकते हैं इसाई makeup को friends तो आपको सबसे पहले brown color लेना है क्रीज लाइन बनाना है उसके उपर आपको हलका pink color लेना है और पूरे eye lid पर इस तरह से brush के help से apply कर लेना है friends आप बिल्कुल भी ज्यादा color apply मत कीजिए आप मैंने पहले भी बोला है कि आपका जो makeup है वो nude और subtle होना चाहिए इस तरह आपको उसके बाद से मैंने यहाँ पर dark brown लिया है dark brown लेके मैंने हलका सा cut cream करने की कोसिस किया यहाँ पर आपका जो eye makeup है वो थोड़ा सा और अच्छा लगेगा जब आप liner apply करेंगे तो उससे आपका eye makeup और beautiful लगेगा friends बर जब भी आप office के लिए makeup करते हैं friends तो ज़्यादा dark color जैसे कि आपका red, black, blue, green इस तरह को avoid कीजिए क्योंकि वो थोड़ा सा awkward लगता है इस तरह से eye makeup यह जो eye makeup है friends आप कोई भी color का shirt पहने है तो भी eye makeup आपको बहुत ज़्यादा suit करेगा तो यह nude eye makeup है उसके बाद मैंने यहाँ पे same eye shadow को steamer वाला apply किया है जो मैं अपने eye के mid पे apply कर रही हूँ आप देख सकते हैं friends यह जो eye makeup का जो base है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है मैंने यहाँ पे steamer को भी बहुत ज़्यादा apply नहीं किया इस तरह से friend मेरा eye makeup done हो गया आप काजल apply कर लीजिए उसके बाद से यहाँ पे आप देख सकते हैं liner के जगह पे मैं काजल को apply कर रही हूँ और वो भी only last में थोड़ा सा apply कर रही हूँ और उसको brush से लेकर मैंने अच्छे से smudge कर दिया था वो थोड़ा सा liner का भी look दे रहा है friends जब भी आप office के लिए make up कर रहे है eye makeup तो liner भी भर के मत apply कीजिए बहुत गंदा लगता है तो यहाँ पे आप eye lashes को curl कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो भी आप अच्छे से इस तरह से mascara को apply कर लीजिए friends यहाँ पे मैं huda मैं का mascara apply कर रही हूँ यह mascara बहुत ज्यादा अच्छा है friends बहुत volume है इसमें इसे हमारा जो लैसेस है वो बहुत जल्दी से curl हो जाता है आप देख सकते हैं eye makeup जो है वो done हो गया है इसके बाद आपका जो makeup है वो nude और subtle लगेगा friends यहाँ पे मैं अपने eyebrow को fill कर रही हूँ friends यह ADS का eyebrow filler जो की 10 ए 20 रूपीस में आता है यह भी बहुत ज्यादा अच्छा रहता है friends apply करने के लिए आपको office के लिए ज्यादा हास eyebrow को भी fill नहीं करना है इस तरह से आप apply कर लिजे और अपने हाथ के help से इसको अच्छे से merge कर दीजे इससे आपका eye makeup जो है वो बहुत ज्याद अच्छा लगेगा eyebrow तो बहुत ज्यादा natural लगेगा friends यहाँ एक छोटी सी tip आपको share करना चाहती हूं कि जब भी आपका eyebrow आपको लगेगी थोड़ा सा ज्यादा हो गया है तो आप अपने beauty blender को लेकर इस तरह से उसको अच्छे से save दे सकते हैं तो friends उसके बाद आ जाती है अ इसके बाद मैंने एली 18 का लिप्स्टिक लिया है जिसका नंबर है 02 यह बहुत ज्यादा nude कलर है friends जो मेरा makeup है eye makeup उसके साथ यह लिप्स्टिक बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है friends उसके ऊपर में मैंने same pink color को eye shadow को apply किया इससे जो मेरा lipstick था वो matte हो गया है उसके बाद मै मैंने watch wear किया क्योंकि यह most important है friends आप किसी meeting presentation के लिए जा रहे हैं friends यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं थोड़ा सा बड़ा सा यह रिंग वियर कर रही हूं क्योंकि यह यह रिंग बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है आप चाहें तो कोई छोटा सा small size का भी यह रिंग विय लीजे फिर एक बॉब पिन ले लीजे और उसको अच्छे से इस तरह से लगा लीजे इससे आपका जो बाल है वो बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा आप चाहें तो friends यहाँ पर आपका फेवरेट कोई क्लिप लगा सकते हैं इस लुक में यह लुक बहुत ज्यादा अच् तो यह मेरा फाइनल लुक हो गया है रेडी friends यह वीडियो आपको कैसी लगी प्रिस्वेव मेरे वीडियो को किसी अगर आपको अच्छी लगी है तो सेयर कीजे और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए और यह वीडियो आपको कैसी लगी comment में जरूर लिकिए मिलते हैं नेक